आज की जो टिप्स एंड ट्रिक्स है वो बहुत ही यूज़फुल हैं हम सब के लिए। यह हमारी ढेर सारी प्रॉब्लम्स का समाधान करेगी और उतने ही ढेर सारे हमारे पैसे भी बचाएगी। जी हाँ दोस्तों, आपने सही सुना, यह हमारे ढेर सारे तो पैसे बचा ही बचाएगी और हमारी अनगिनत प्रॉब्लम्स को भी सॉल्व करेगी। तो इसके लिए दोस्तों हमें क्या करना है, चलिए देखते हैं। सबसे पहले दोस्तों हमारे घर में इस तरह की चूड़ियाँ तो होती है। इस चूड़ियों का दोस्तों हमें क्या करना है, इनमें से लगभग चार से पाँच चूड़ियाँ ले लीजिए। अगर आपकी अलमीरा ज़्यादा बड़ी है तो उस हिसाब से आप चूड़ियाँ ले लीजिए। अब देखिए दोस्तों, अब हमें इसका करना क्या है। अब कुछ इस तरह की चूड़ियाँ हमारे घर में आसानी से मिल जाती है। अगर नहीं भी मिलती है तो मार्केट से जाके हम ला सकते हैं। और फिर कि इस तरह की दोस्तों हमें टेप भी चाहिए होगी। अब हमें करना क्या है, इस टेप को एक चूड़ी से दूसरी चूड़ी को हम ऐसे चिपका देंगे कुछ इस तरीके से। एक चूड़ी के नीचे दूसरी चूड़ी और दूसरी चूड़ी के नीचे तीसरी चूड़ी, ऐसे करके दोस्तों हम इसको एक एक करके चिपका लेंगे। जैसा कि मैंने बताया, अगर आपकी अलमीरा बड़ी है तो आप छः से सात भी कर सकते हैं, अगर छोटी है तो तीन से चार भी कर सकते हैं। मेरी वाली मिडल मीडियम साइज़ की है, इसलिए मैं इस पर चार का कर रहा हूँ। चार चूड़ियाँ एक साथ मैंने जोड़ ली है। फिर एक आपको ऐसी डोरी लेनी है और डोरी की मदद से इस पर ऐसे गांठ लगा देनी है। अब देखिए मैंने इस तरह से इस पर गांठ लगा दी थी दी है। अब चलते हैं अपनी अलमीरा की तरफ। अब अलमीरा पे इस तरह की दोस्तों दोस्तों जो पाइप होती है उस पर आपको कुछ इस तरीके से इसको बांध देना है। और इस पे दोस्तों हम इतने ढेर सारे कपड़े इसमें रख सकते हैं कि हम आप सोच भी नहीं पाओगे कि इतनी ढेर सारे कपड़े हम एक अलमीरा के अंदर भी रख सकते हैं। क्योंकि वैसे तो दोस्तों बहुत ही कम कपड़े आते हैं, बच्चों के लिए अलग से अलमीरा होती है, अपने लिए अलग होती है, तो यहाँ पर सभी लोग ये अफोर्ड नहीं कर पाते हैं। इसलिए दोस्तों आपके लिए एकदम बिल्कुल देसी और घरेलू जुगाड़ है। कुछ इस तरीके से आप इस पे ऐसे चूड़ियों के मदद से ऊपर बांध के लटका के चार से पांच चूड़ियाँ इस पे आप ढेर सारे कपड़े लटका सकते हैं। अपने बच्चे के जितने भी कपड़े होंगे लगभग दो से तीन ऐसे हम अगर लेयर सी बनाएंगे तो उसके अंदर बड़े आराम और बड़े प्यार से आ जाएंगे। ये देखिए मैंने सारे कपड़े लटका दिए हैं। चलिए अब बढ़ते हैं दूसरी ट्रिप्स की तरफ कि हम क्या कर सकते हैं। आपको कोई दुपट्टा या चुन्नी ले लेनी है, उसको नीचे से ऐसे गांठ मार देनी है। इस गांठ को हमें ऊपर की तरफ कर देना है। जैसे पेपर, जब बच्चे पेपर देकर आते हैं वो आपके पास स्लेट जिसे हम तख्ती बोलते हैं वो आपको ले लेनी है, क्योंकि यह थोड़ी हार्ड होती है तो यह नीचे नहीं झुकेगी ना ही पिचकेगी। अब देखिए एक हमने इस तरह का झूला सा तैयार कर लिया है। अब दोस्तों इस पे आप जितने मर्जी चाहे कपड़े रख दीजिए। एक तो यह इतनी मजबूत है, एक इतनी स्ट्रॉन्ग है और दिखने में भी इतनी प्यारी लगती है कि आपने कभी ये सोचा भी नहीं होगा कि हमारी अलमीरा में हम इतनी जगह भी बना सकते हैं, वो भी कुछ छोटे से जुगाड़ से। अब देखिए लगभग मैं इसमें कितने कपड़े रखूँगा आप देखते जाइए। इतने ही मैंने दूसरे वाले हैंगर पे टांग दिए हैं जो मैंने बना के तैयार किया है, और इतना ही हम इस पे चुन्नी पे टांग देंगे। ये देखिए अभी तो ऊपर तक पूरी जगह खाली है, आप जितने मर्जी चाहें इसमें कपड़े रख सकते हैं। ये देखिए कितने अच्छे और कितने प्यारे लग रहे हैं, अलग सी ही लुक मिल गई है अलमारी को। अब बढ़ते हैं अपनी नेक्स्ट टिप्स की तरफ। हमारे जो पर्स होते हैं वो इधर उधर लेडीज़ के इधर उधर बिखरे रहते हैं, जब भी वो कहीं जाती है उनको वह टाइम से नहीं मिलते हैं। तो उनके लिए उन्हें क्या करना है, एक हैंगर लेना है, कुछ एक साइड से एक को डाल देना है और दूसरी साइड से एक को डाल देना है। तो कुछ इस तरीके से हम इसको लटका देते हैं। अब देखिए दोस्तों कितने अच्छे से हमारी यह अलमीरा बन के तैयार हो गई है, एकदम बिल्कुल अच्छे से सेट हो गई है। तो ये थी दोस्तों आज की हमारी टिप्स एंड ट्रिक। कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर आपने हमारे पेज फेसबुक पेज या यूट्यूब चैनल को अभी तक फॉलो या सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द कर लीजिए दोस्तों। मैं मिलता हूं आपको एक ऐसी और मज़ेदार टिप्स के साथ, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।